Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. So friends, I am Neha Sethi and welcome to Share Market with Neha Sethi. Friends, बात करेंगे PTL enterprises share के बारे में। करंट प्राइस चल रहा है 32.85। आज इंट्रा डे में डेढ़ परसेंट का रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को दिया है। कंपनी का फ्यूचर क्या है, कंपनी किस सेक्टर से बिलोंग करती है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। एंड लॉन्ग टर्म के लिए आपको investment करनी चाहिए या नहीं, ये भी डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, कंपनी के फंडामेंटल जानते हैं। मार्केट कैप है कंपनी का 423 करोड़ रुपए। करंट प्राइस चल रहा है 32.85। 52 वीक हाई एंड लो बताऊं तो 52 वीक हाई में ये 41.8 तक चला गया था और 52 वीक लो इसका 17.5 था। तो फ्रेंड्स 41.8 से नीचे गिरकर 32 रुपीज़ के आसपास मिल रहा है, तो एक बहुत अच्छा मौका है आपको फ्रेश बाइंग करने का। एंड फ्रेंड्स, बात करें सेक्टर किस सेक्टर से बिलोंग करती है, तो आपको नेम से पता लग गया होगा कि टायर्स मैन्युफैक्चरिंग का वर्क करती है एंड केरला में सेटअप है इसका। Stock पीई रेशियो पॉजिटिव में है 10.9, बुक वैल्यू बहुत अच्छी चल रही है 45.5। प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो 69.82% प्रमोटर्स होल्डिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी है। एफआईआई ने भी इसने एफआईआई की एंट्री भी 0.17 है। और फ्रेंड्स मेन बात, एफआईआई ने अपने लास्ट क्वार्टर से कंपैरिजन में इसमें ज़्यादा एंट्री बढ़ाई है, जो कि एक पॉजिटिव पॉइंट है। डीआईआई की एंट्री भी 0.90 है, पब्लिक की 21% है एंड मेन गवर्नमेंट की भी फ्रेंड्स इसमें एंट्री है, गवर्नमेंट की भी होल्डिंग है इसमें 7%। तो मैं आपको बताना चाहूँगी, अगर किसी शेयर में गवर्नमेंट की होल्डिंग होती है तो उस शेयर में तेज़ी आना मस्ट ही होता है। तो फ्रेंड्स उस अकॉर्डिंग, उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये शेयर एक बहुत अच्छा शेयर है। अब इसके मेन बात करते हैं इसके डिविडेंड की। क्या आप जानते हैं ये कंपनी इतना अच्छा डिविडेंड देती है 7.82%। अगर आपने इसे लॉन्ग टर्म के लिए रख रखा है तो आपको डिविडेंड ही बहुत अच्छा मिलेगा आपको टाइम टू टाइम। तो ये एक इसका बेस्ट एंड पॉजिटिव पॉइंट है। R O C and R O E दोनों पॉजिटिव में है। आर ओ सी है 11.6% एंड आर ओ ई है 8.81%। तो फ्रेंड्स अगर फंडामेंटल्स देखें तो कंपनी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। आपको पता है ग्लोबल इशू चल रहा है, उसके रीज़न से सारे stock नीचे आए हैं, तो इसलिए यहाँ पे अगर जिन लोगों के फ्रेश एंट्री लेने की सोच रहे हैं वो 32 के आसपास ज़रूर ले सकते हैं, या आपको जो इसका 52 वीक हाई है ये क्रॉस करता है जल्दी से जल्दी मिलेगा। लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा शेयर है फ्रेंड्स। प्रोस की बात करें तो ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कंपनी है, जो इसका बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट है, इसलिए आपको पैनिक लेने की जरूरत नहीं है। अगर फ्रेंड्स penny stock डेप्ट फ्री होते हैं तो आप उसमें टेंशन फ्री होकर रुक सकते हैं। एंड फ्रेंड दूसरा इसका पॉजिटिव पॉइंट है कि जो stock ट्रेड कर रहा है वो 0.70 टाइम्स ट्रेड कर रहा है इट्स बुक्स वैल्यू, जो कि एक बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट है। डिविडेंड बहुत अच्छा देती है। अगर मैं इसको कॉन्स बताऊं तो बिकॉज मैं आपको इसका कॉन्स भी ज़रूर बताऊंगी कि सेल्स ग्रोथ थोड़ी कम है लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन, ये इसका एक कॉन्स भी है, बट इसको आप थोड़ा सा इसके पॉजिटिव पॉइंट्स के अकॉर्डिंग इसको थोड़ा सा नज़रअंदाज कर सकते हैं, बिकॉज कंपनी फ्यूचर में लॉन्ग टर्म आपको एक अच्छा रिटर्न देगी। तो friend this is all about PTL enterprises. आप इसमें शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर investment कर सकते हैं, एक अच्छा रिटर्न लेके इसमें एग्जिट कर सकते हैं फ्रेंड।
So friends, if you have any query related to this share और with any other share, you can ask me on the comment box. अभी इस, इस शेयर में कुछ भी नेगेटिव नहीं चल रहा, ये अच्छा स्मूथ प्रोसेस, स्मूथ शेयर चल रहा है। इसमें अगर कोई भी अपडेट या कोई न्यूज़ डिफरेंट आती है तो मैं डेफिनेटली आपको वीडियो के थ्रू ज़रूर बताऊंगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब अगर फर्स्ट टाइम विजिट किया है, वीडियो को कर दीजिए like and share. And friends bell button को प्रेस करना मत भूलेगा, बिकॉज मैं डेफिनेटली आपको कोई भी छोटे से छोटा या बड़े से बड़ा न्यूज़ या अपडेट किसी शेयर से रिलेटेड आएगा तो मैं आपको वीडियो के थ्रू ज़रूर बताऊंगी फ्रेंड्स। बिकॉज अगर आप अपने portfolio में किसी भी शेयर को ऐड करते हो तो उसके लिए आपको अपडेटेड रहना बहुत ज़रूरी होता है। And friend thank you so much for your time.